दोस्तों हमारी स्क्रीन के ओपर एक क्वेशन दिख रहा है क्या कह रहा है इक क्वेशन चलो आएए देखते हैं शर्रिंक पर दान चलो अका क्या में रहा है थीन साइन दिया है और अब्यटा थीन स्क्रीम दिया है एव आपशन दीटा टीसरीम संदों शाइन दीरें संसदों थेक वसंद ता संस G यहां पर कोई अब्जेट था यहां से यहां पर गया तो जब इसका डिस्प्लेस्मेंट हुआ 5 by 3 तब उसकी वेलोसिटी बढ़ गई है 10 मीटर पर सेकंड इनिशेली यह रेस में था यानि यू कितना था तो यू था जिरो मीटर पर सेकंड हमको पूछा गया है what can be possible shape of object तो possible shape निकालने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा k2 by r2 की value क्या आएगी वह हमें find करना पड़ेगा इस value के मुताबिक हमें हमारा shape decide करना पड़ेगा क्या आएगा तो यहां पर सब से पहले तो हम क्या करेंगे यह height है sin theta यह formula है s कितना है वाबा तो s है 5 by 3 sin theta कितना है तो sin theta है 3 by 5 इसमें से h कितना मिलेगा तो h मिल जाएगा हमें 1 अब हमरे पास velocity का formula है ruling motion के लिए velocity का formula क्या है v is equal to under root 2gh upon 1 plus k square by r square यह value है तो यहां पर सबकी values हम put कर देता है 2 g कितना है तो g हम पगड़ लेटे 10 h निकाल लिया है 1 plus 1 plus k square by r square तो velocity कितनी है तो velocity है 10 तो हम क्या करेंगे इसको solve करेंगे यहां पर आपको velocity लेनी पड़ेगी बच्चों root 10 तभी यह solve हो पाएगा तो यहां पर हम क्या करेंगे दोनों side में square कर लेंगे तो इसका square कितना है 20 upon 1 plus k square upon r square तो यहां पर यह आजाएगा 2 यह इधर लेके जाएंगे तो यह क्या आएगा 1 plus k square upon r square is equal to क्या आजाएगा तो 2 आजाएगा यह 1 को इधर लेके जाएगे तो k square upon r square की value कितनी आती है तो 1 आती है तो k square upon r square की value 1 का बाती है जब आपका object या तो ring हो या तो hollow cylinder हो उसी time पर k square by r square की value 1 आती है तो हमारा object possible object को होगा या तो ring होगा या hollow cylinder होगा झौंजड़ झाल्यच को मIT मिलदव delegation या है